आप सबको सबस्वागत है। आज हम चार मार्च के इस्वरे वरदर्दान में आप पहुंचे हैं। और आज परमपिता परमात्मा हमें सिखा रहे हैं कि कैसे हम एक अविनाशी रत्म के जासे बने। इसकी चमक कभी है कम ना हो और करने के लिए हमें सबसे मुक्ए है परम पता परमात्मा का स्वयोगी बनना वह बंते कैसे हैं आज इसके बारे हम सीखेंगे आपर तो प्रमात्मा कहते हैं अपने शब्दों में सदा स्नेह और स्योग द्वारा स्नेह की शक्ति बहुत में कि स्वयोग देते समय कभी कभी हम सिर्फ रिटर्न में चाते हैं तो वो स्वयोग साक्वन होते हैं अब अभिणाशी रत्न का टाइटल करने वाले अमरभव अमर अमात्मा सवरूप में आकर के जो करम करते हैं वो हमें अमरता के सुरूप में ला देता है और जो हम दुनिया भी कर्म करते हैं वो सब कुछ तो छोड़ के जाना है तो उसमें कुछ अमर की बात तो होई नहीं जो स्थापना के कारे में सदा स्नेही और सयोगी रहते हैं परमात्मा जो स्थापना कर रहे हैं उसमें हम सदा के हैं नहीं है अगर और सयोगी रहते हैं उन्हें अविनाशी रत्म का टाइटल मिल जाता है कैसे अविनाशी उनके मन में हमेशा ये चीज चलते रहेगी कि मुझे अपने आपको परिवर्तन करना है क्योंकि मेरे परिवर्तन के दोरा ही मैं परमात्मा को सयोग दे रही हूँ आत्मा तो स्वा परिवर्तन से ही परमात्मा की मदद हो रही है तो इसलिए हम क्या हो जाते हैं हमें अमर भव का टाइटल मिल लाता है और अविनाशी टाइटल मिल लाता है आपने अपने जीवन में भौतिक आनंद की जगा परमात्मक आनंद लेना शुरू कर दिया तो आप धर्ती पे बोज भी कम हो जाएंगे आपके लोग भी कम हो जाएगा तो आपको अहंकार नहीं आएगा आपको इर्शानी होगी तो आप vibrations कैसे पहलाएंगे हाँजी तो यह बात होती है आपकी खोशी भी अविनार्शी रतन जो कभी कोई भी कभी हिला ना सके कैसे अविनार्शी के नहीं करते हो आप एंजदो करके भी को एक लीफ नहीं रखते हैं कोई भी रुकावट रोक ना सके ऐसे अविनाशी रत्न ही अमर भव के वरधानी है किस चीज में अमर कि वो ऐसे कारे में कभी ना मरे मतलब कि वो इस कारे को कभी छोड़े ना वो सदही अपने आपको परिव्यतन और परमात्मा के जो अविनाशी कारे का परमात्मा पिता वे बाप के कारे को अपना समझते हैं यह नहीं सोचते कि हाँ मैंने कुछ कारे किया है तो मुझे इसको कुछ चाहिए इसमें मैंने यह किया मैंने वो किया मैंने यह सिवा करी नहीं वो सोचते ही कि मैं परमात्मा के कारे कर रहा हूं जैसे कि एक बच्चा अपने पिता के कोई कारे करता है तो यह नहीं बोलता कि मुझे रिटन में क्या मिलेगा उसी तरके से यहाँ पर भी हम जब परमात्मक साथ मिलकर के कारे कर रहे होते हैं तो हम यह नहीं बोलता कि भगवान मुझे मिलत लेगा के रिटन में सदा साथ रहते हैं इसलिए अविनाशी बन जाते हैं किसके साथ रहते हैं परमपिता परमात्मा के साथ रहते हैं और उन्हें अपना साथी बना करके हर कारें उनका करते जाते हैं और वो इटेंशन में रहते हैं कि मेरे से कुछ गलती नहूँ तो वो अभी नाशी बन जाते हैं क्या अभीनाशी खुशी होती है अभीनाशी शांती शक्ती होती हैं उनके जिवन में यह सारे चीज़े सिखाई जा रही हैं आपको ब्रह्मा कुमारी इस Godly Spiritual University में जहां पर आप जाकर के इस विद्या को ले सकते हैं और अपनी खुशी को बेवनाशी और परमात्मा के साथी बन करके इस दुनिया को परिवर्तन करने में आप आगे बढ़ सकते हैं ओम शान्दीज के साथ